Apple AirPods Pro second generation. Hello dosto, इस video में Review करने वाला हूँ Apple की तरफ से आने वाला latest Apple AirPods Pro second generation. हम लोग बात करेंगे इसके सारे फीचर के बारे में। मैं इसे फर्स्ट टाइम यूज कर रहा हूँ। सच बताऊँ दोस्तों, ये मुझे कमाल का लगा। मैं कोशिश करता हूँ आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने का, तो वीडियो में बने रहिए। मैं बताऊंगा मैंने इसे कितने प्राइस में बाई किया हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो दबा के लाइक शेयर एंड subscribe कर दीजिएगा। डिजाइन एंड लुक की बात करें तो दोस्तों, डिजाइन एंड लुक पिछले वाले Apple airpods से काफी मिलते जुलते हैं। हालांकि Apple ने कुछ चेंजेस किया है, जैसे कि एयरबड्स पर touch control, active noise cancellation और Apple का H two chip. Front की तरफ देखें तो एलईडी लाइट मिलती है। जब आप केस से निकालते हो या चार्जिंग पर लगाते हो तब ये एलईडी लाइट जलती है। बैक की साइड देखें तो डिजाइन इन कैलिफोर्निया लिखा हुआ मिलता है और एक पेयरिंग का बटन। नीचे की साइड में स्पीकर का ऑप्शन मिलता है ताकि फाइंड my device से आप इसे पता कर सको। ये स्पीकर जोर जोर से बजने लगता है, तब आप पता कर पाओगे कि कहाँ पर है आपका airpods pro. आपका airpods pro हेराने वाला नहीं है। फिर लाइटनिंग पोर्ट मिलता है और साइड में एक लैंडयार्ड लॉप आ गई है। इसमें आप हाथ में आराम से अटैच कर सकते हो। ग्रिप और भी सॉलिड मिल जाता है। Apple airpods pro 2 में आपको 4 एयर टिप देखने को मिलता है। मीडियम वाला एयरबड्स पे लगा हुआ है और फिर एक्स्ट्रा स्मॉल, फिर स्मॉल, उसके बाद लार्ज साइज। यहाँ पे जो मल्टीपल टिप्स है और भी बेटर परफॉर्मेंस देने वाली है। ये ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है। क्वालिटी यहाँ पे आपको प्रीमियम देखने को मिलती है। Apple airpods pro 2 में आपको दो सेंसर देखने को मिलता है ताकि नॉइज कैंसिलेशन अच्छे से हो सके। इससे पहले के जो airpods आते हैं airpods pro, उसमें सिंगल मिलते थे। हालांकि उसमें भी साउंड क्वालिटी खराब नहीं है, पर थोड़ी सी इम्प्रूव हुई है Apple AirPods Pro second generation में। बात कर लेते हैं दोस्तों स्पेसिफिकेशन के बारे में। Apple airpods pro में H two chip देखने को मिलता है जो कि साउंड क्वालिटी और भी इम्प्रूव कर देता है। न सिर्फ साउंड क्वालिटी बल्कि एक्टिव नॉइज कैंसिलेशन भी मिलता है। Active noise cancellation next level का है। पिछले airpods की तुलना में दो गुना और इम्प्रूव हुआ है। आप किसी ऐसे जगह पे हो जहां शोर वगैरह ज्यादा हो रहा है या फिर बस या मेट्रो में बैकग्राउंड की जितनी भी नॉइज है उसको कम करने में मदद करता है। इसमें आपको ट्रांसपेरेंसी मोड भी देखने को मिलता है। ये भी बहुत जरूरी है ताकि बाहर की आवाज सुन सको, जैसे आप रोड पे हो या किसी से बात कर रहे हो। ट्रांसपेरेंसी मोड यहाँ पे आपको काम आती है। ट्रांसपेरेंसी मोड में आपको बैटरी बैकअप ज्यादा देखने को मिलता है। टोटल बैटरी बैकअप आपको 6 आवर का मिल जाता है without noise cancellation. Noise cancellation के साथ 4.4 आवर्स का मिल जाता है। चार्जिंग ऑप्शन भी इम्प्रूव देखने को मिलता है। आप मल्टीपल चार्जर वे से चार्ज कर सकते हो, लाइटिंग पोर्ट से चार्ज कर सकते हो और वायरलेस चार्जर से भी चार्ज कर सकते हो। अब तो सी टाइप वाले भी एयरबड्स आने लगे हैं। Airpods pro 2 में आपको और भी कुछ कुछ फीचर मिलते हैं, जैसे कि स्पेटियल ऑडियो का फीचर मिलता है और ऑडियो सराउंडिंग साउंड का भी इफेक्ट मिलता है। I P fifty four rating, हल्के फुल्के पसीना या बारिश के पानी में इस्तेमाल कर सकते हो। आसान पेयरिंग का ऑप्शन मिलता है। और कमाल की बात दोस्तों, आप अपने एयरबड्स से वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। ऊपर की साइड करने से वॉल्यूम अप और नीचे का साइड करने से वॉल्यूम डाउन हो जाता है और प्रेस रखने से साउंड पाउज हो जाता है।
ठीक है।
स्किन डिटेक्शन सेंसर देखने को मिल जाता है। Now talking about audio quality. दोस्तों Apple के airpods के बारे में तो कहना ही नहीं है। अगर आप Apple के प्रोडक्ट यूज कर रहे हो तो आप जानते होंगे साउंड आपको टॉप क्लास की मिलती है। एवरीथिंग बैलेंस है, चाहे हम बात करें बेस की, ट्रैवल की या बात करें एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन की, हर चीज आपको फुल पैक्ड मिलता है। मैंने शुरू में बताया था कि मैंने इसे कितने प्राइस में खरीदा था, तो मैं इसे OLX पे खरीदा हूँ, बट आप खरीदोगे तो थोड़ा सीरियस होके खरीदना, क्योंकि इसका कॉपी भी बहुत सेल हो रही है। इसे मैं 3600 में लिया था।
मैं नहीं मानता।
जी हाँ दोस्तों, इसे मैं 3600 में लिया था। आपको अगर दूसरी कंपनी में जाना है तो वीडियो बना हुआ है, आप उसे चेकआउट कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
वही जवाब बोल रहा है दे देंगे दो मुक्का नाच के गिर जाओगे।
तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।